So hi everyone, this is Aman भैया और आज वीडियो में हम बात करेंगे कि किस प्रकार से आप अपने क्लास ट्वेल्थ के Chemistry Board Exam में 95% से ऊपर नंबर लेकर आ सकते हो। 95 में बड़ा कंजर्वेटिव बोल रहा हूं, ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप 100 में से 100 फोड़ सकते हो। पूरे क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम में जितने साइंस वाले बच्चों के पेपर होने वाले हैं, सबसे आसान जो आपको पेपर लगेगा अगर हम पिछले ट्रेंड्स को देखें, वो मोस्ट प्रोबेबली आपका Chemistry आने वाला है। और Chemistry अपने आप में एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसे चाहे आप बोर्ड्स में देख लो, चाहे आप उसे सीयूईटी में देख लो, इनफैक्ट आप जेईई मेन पे भी जाके देखोगे तो as compare to physics and mathematics आपको हमेशा ये सब्जेक्ट थोड़ा सा आसान लगेगा, नंबर उतना ही देगा। तो बढ़ने से पहले जितने भी स्टूडेंट्स हैं, एक बात को बिल्कुल गांठ बांध के रख लेना, फर्क नहीं पड़ता आपके दूसरी में कितने आए थे, तीसरे में कितने आए थे, पांचवीं में कितने आए थे, सातवीं में कितने आए थे, दसवीं में कितने आए थे, ग्यारहवीं में कितने आए थे, बारहवीं के प्री बोर्ड में कितने आए थे, पर बारहवीं के बोर्ड एग्जाम में और सीयूईटी में आपके आज तक के सबसे ज्यादा नंबर आएंगे। ये एक फैक्ट है और इसे आप भी नहीं बदल सकते। आपको उस दिन का पेपर छोड़ के आना पड़ेगा उस चीज को करने के लिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं कि किस प्रकार से, बिल्कुल यार स्ट्रक्चर्ड एक पाथ आपको बताने वाले हैं, ज्यादा चीजें नहीं बताएंगे, बड़ा एक स्ट्रक्चर्ड पाथ है। और आप शायद सातवें या आठवें बैच अब होगे तो मतलब ऑलमोस्ट पता है कि क्या आपको बताना है रास्ता, आप बस उस रास्ते को फॉलो कर लेना। तो बोर्ड्स हमारा सिंपल है, 100 मार्क्स का होता है, पर 70 मार्क की यार हमारा पेपर आएगा, 30 मार्क के हमारे प्रैक्टिकल होते हैं। और इस 70 मार्क्स में हमारे सिर्फ 10 चैप्टर आ रहे हैं, क्योंकि एनसीईआरटी में से 6 चैप्टर अब आपके बोर्ड में नहीं आएंगे। कौन से नहीं आएंगे वो आपको बता दिए जाएंगे। 3 घंटे का हमारा पेपर होता है। सीयूईटी में 200 मार्क्स का पेपर होता है, 50 में से सिर्फ 40 क्वेश्चन हमें करने हैं। अच्छा करोगे राइट क्वेश्चन पे, राइट आंसर पे 5 मार्क्स, नेगेटिव आपका माइनस वन है। 60 मिनट आपको दिए जाएंगे। टोटली आपका ऑब्जेक्टिव पेपर ये होता है। सिलेबस इसमें ज्यादा है, जो 6 चैप्टर बोर्ड्स में नहीं आते वो सीयूईटी के अंदर पूछे जाते हैं। ऑर्गेनिक, फिजिकल, इनऑर्गेनिक। अब पिछले 2 साल के आप ट्रेंड देखोगे तो कई जगह आपको मिलेगा कि भाई ऑर्गेनिक Chemistry है वो थोड़ी ज्यादा पूछी जाती है सीयूईटी के अंदर as compare to physical and inorganic. पर इसमें मेरा पॉइंट ऑफ व्यू अलग है। पहले 45 मिनट्स का पेपर हुआ करता था, अब उसको 60 मिनट्स कर दिया गया है। अब 45 मिनट्स के पेपर के हिसाब से मतलब हो सकता है कि एग्जामिनेशन में मतलब फिजिकल इनऑर्गेनिक को थोड़ा कम वेटेज दे दिया हो, पर ऐसा बिल्कुल भी आपको नहीं सोच के जाना है कि यार मैं ऑर्गेनिक पढ़ लेता हूं, फिजिकल इनऑर्गेनिक छोड़ देता हूं। ये पूरा सब्जेक्ट ऐसा है कि इसमें एक भी चीज नहीं छोड़नी, इसमें एक भी मार्क नहीं चढ़ना। आप में से हर एक बच्चा पीसीएम के कंपैरिजन में Chemistry में आप ज्यादा फोड़ पाओगे। मुझे पता है काफियों का मैथ्स फेवरेट होता है, बट ये काफी आपको स्कोरिंग लगने वाला है। मॉक टेस्ट और Sample Paper इसमें आपको ज्यादा लगेंगे। और Chemistry ये है, अगर आपने इसमें राइट Strategy और पाथ फॉलो कर लिया, एनसीईआरटी आपकी बाइबल होने वाली है। एनसीईआरटी के बाहर आपसे कुछ नहीं पूछना जाने वाला है, सिर्फ हमें Sample Paper, प्रैक्टिस पेपर करके जाने होंगे।
ये छह चैप्टर हैं solid state surface chemistry metallurgy P block polymers और एवरीडे लाइफ ये छह चैप्टर्स बोर्ड में नहीं पूछे जाएँगे सीयूईटी में पूछे जाएँगे। इस चीज का हमें ध्यान रखना है। आपको अगर ऑफिशियल सिलेबस चाहिए होगा तो वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक दे दूँगा cbse का जो सिलेबस दिया है। यहाँ पे अब जो बोर्ड में हमारा प्राइमरी टारगेट क्या होगा, हमारा यार अभी मार्च के अंदर बोर्ड एग्जाम आएँगे और सीयूईटी का जो पेपर है वो आएगा मई में। तो जिस बच्चे का सिलेबस कम है, इस वीडियो में यार मैं इमेजिन कर रहा हूँ कि आपने कुछ नहीं पढ़ाई कर रखी, मतलब आपने बस थोड़ा बहुत आपको आइडिया है पर आपने वैसे कोई पढ़ाई ज्यादा नहीं कर रखी, तो आपका क्या रोड मैप होना चाहिए नेक्स्ट टू मंथ्स के लिए। तो हमारा प्राइमरी टारगेट होगा बोर्ड के सिलेबस को कवर करना। फिर एक बार जब हमारा बोर्ड का सिलेबस कवर हो जाएगा तब हम इन छह चैप्टर को कर रहे होंगे, राइट। ये हमारा सेकेंडरी टारगेट होगा। जो बच्चा जेईई मेन दे रहा है वो तो यार सारी निपटाएगा ही। अब इस बोर्ड सिलेबस में यहाँ पे मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर कर देता हूँ। ये हमारे दस चैप्टर हैं, सॉल्यूशन, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, केमिकल काइनेटिक्स वगैरह, ये सारे के सारे। सबसे ज्यादा वेटेज है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री की, पर अगर आप ऊपर ऊपर से देखोगे तो हर चैप्टर छह सात आठ नौ नंबर का है, तो एक तरफ कोई स्ट्रॉन्ग बायस नहीं है। जैसे पुराने टाइम में पी ब्लॉक का एक बायस होता था, वो सबसे बड़ा मार्क्स का आता था। फिजिक्स में आपका रे ऑप्टिक्स सबसे बड़ा बायस होता है, सबसे ज्यादा मार्क्स का आएगा। पर अब आप देखोगे तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री थोड़ा चैप्टर बड़ा है इसलिए नौ मार्क कर दिया, और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपका एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड जो है ये आठ मार्क का आ रहा है। इन शॉर्ट बोले तो सारे चैप्टर इंपॉर्टेंट हैं और एक भी चीज हमें नहीं छोड़नी है। जो बोर्ड एग्जाम है यार, मैं एक चीज शुरुआत में बताना आप लोगों को भूल गया, उसका एक वेटेज और है। अब जितने बच्चे हैं जो भविष्य में पोस्ट ग्रेजुएशन में एमबीए करना चाहते हैं, स्पेशली अगर आप आईआईएम से एमबीए करना चाहते हो तो आपका बोर्ड्स का महत्व होता है। और दूसरे वो बच्चे जिन्हें फॉरेन यूनिवर्सिटीज में अप्लाई करना है, उनके भी लिए बोर्ड एग्जाम की एक महत्व रहती है। और बाकी हमेशा लाइफ में तो आप बता ही सकते हो कि यार हाँ मेरे बोर्ड में इतने प्रतिशत आए थे। तो एक बार Sample Paper मैं आपको दिखा देता हूँ। केमिस्ट्री के Sample Paper में वही सत्तर मार्क का हमारा पेपर है, तीन घंटे हमें समय दिया जाएगा और इसमें तैंतीस क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इन थर्टी थ्री क्वेश्चन में से आधे क्वेश्चन तो आपके सीधे एमसीक्यू हैं। ये सोलह मार्क के आपसे एमसीक्यू पूछे जाएँगे, सबका एक मार्क होगा और इनमें कुछ आपके मल्टीपल चॉइस वाले हैं और कुछ आपके असर्शन रीजनिंग वाले आएँगे। ये जो Sample Paper है ये भी ऑफिशियल है और इसका लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, राइट। उसके बाद वही हमारे यार कुछ टू मार्कर क्वेश्चन होंगे, कुछ थ्री मार्कर क्वेश्चन होंगे, कुछ फोर मार्कर क्वेश्चन होंगे, कुछ फाइव मार्कर क्वेश्चन होंगे। इसमें एक पेपर एनालिसिस में यार ये भी चीज पता चल रही है कि एज सच कोई उतनी ज्यादा चॉइस नहीं दी जा रही है कि ये बीस एमसीक्यू इनमें से पंद्रह ही करने हैं या सोलह ही करने हैं, राइट। थोड़ी बहुत इंटरनल चॉइस दे रखी है, जैसे ही आप बड़े क्वेश्चन में जाओगे तो वहां पे ये दे दिया कि या तो ये कर दो और या ये वाला आंसर दे दो, पर उतना ऊपर से देखोगे तो ऐसा नहीं है कि ये दस क्वेश्चन है और दस में से ये पांच कर लो, ये छह कर लो। ये पहले हुआ करता था थोड़ा। इसका अर्थ यह है कि आपको सिलेबस और एक्सट्रीम तक कवर करना पड़ेगा। आप नीचे आओगे तो थोड़ी बहुत आपको चॉइस मिलेगी कि जैसे attempt any five of the following, पर ये उतनी स्ट्रॉन्ग चॉइस नहीं है कि पूरे सेक्शन में से आप इतना कर लो। इसका अर्थ ये सिलेबस कम हुआ है, पर उस सिलेबस पे आपकी ग्रिप स्ट्रांग होनी चाहिए। अब केमिस्ट्री को किस प्रकार से टैकल करें जिससे बोर्ड एग्जाम के लिए कम टाइम में हम ज्यादा सिलेबस को कवर कर पाए, और साथ में मैं यहाँ पे ये इमेजिन कर रहा हूं कि यार आपने ज्यादा कोई तैयारी नहीं कर रखी है, एकदम जीरो से हम उठ रहे होंगे और अगले दो ढाई महीने के अंदर हमें यार एक बेहतरीन स्कोर लेकर आना है। और अगर आपने ध्यान से सुना जो मैं आगे आपको चीज बता रहा हूं तो उसमें हमारी कहीं कमी नहीं रहेगी। पे एक बात का ध्यान रखना है कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को वन गो के अंदर करना है। ये गलती मत करना कि हेलो एल्केन हेलो एरीन एक बार पढ़ लिया, दस बारह दिन का गैप छोड़ दिया, फिर अल्कोहल फिनॉल ईथर पे आ रहे हो। तो क्या है, इन सब चैप्टर्स के बीच में कनेक्टिविटी है। आप एक के बाद सीधे सेकंड पे जाओगे तो आपका अंडरस्टैंडिंग टाइम सारी चीजें जल्दी हो रही होंगी। तो एक बार में दो से तीन हफ्ते का टाइम देना और पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री वन गो में देनी है। इसका मतलब ये नहीं है कि फिजिक्स मैथ्स को छोड़ देना है, इसका मतलब ये है केमिस्ट्री में एक बार में हम सिर्फ इसी पे ध्यान देंगे। ऐसा नहीं कि ये भी पढ़ रहे हैं, फिजिकल भी पढ़ रहे हैं, इनऑर्गेनिक भी पढ़ रहे हैं, वो गलती नहीं करेंगे। दूसरी चीज जो आपको ध्यान रखनी है, कई बच्चे जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से डरते हैं वो इसलिए डरते हैं क्योंकि इलेवेंथ के बेसिक्स की थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। इलेवेंथ क्लास में जो ऑर्गेनिक पढ़ी थी तो वो आप बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। कहां से पढ़ सकते हो आप? या तो एक पर्सनल ट्यूटर लगाओ और उसको दो से चार घंटे के अंदर ही वो आपको आपके क्लास इलेवेंथ के बेसिक्स करा देगा, इतना ही है ये। या फिर आप यूट्यूब के ऊपर जाओ और सर्च करो class eleventh organic chemistry basics for board exam, तो आपका दो से चार घंटे का कोई वन शॉट आएगा, जो आपको पसंद आए वो आप पढ़ लो, इतने में आपका सारा काम हो जाएगा। बेसिक अपने छोटे नोट्स बना लेना उसके, और उसके बाद halo alkane, halo arenes, alcohol, phenol, ether, aldehyde, ketone, carboxylic acid, amines वगैरह ये सारे हम निपटा सकते हैं। क्या बात क्लियर है? फिर अब कौन से को पहले करे, फिजिकल को करे, ऑर्गेनिक को करे, इनऑर्गेनिक? मेरा पर्सनल ये है, फिजिकल में लॉजिक ज्यादा है, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस जो भी आएंगे वो सारे आपके यहां से आ रहे होंगे, तो सबसे पहले मैं फिजिकल करता क्योंकि समझने वाली चीज ज्यादा टाइम तक याद रहती है। दूसरे नंबर पे मैं ऑर्गेनिक करता क्योंकि इसमें भी कुछ हद तक लॉजिक आप बच्चे रिलेट कर पाएंगे। तीसरा इनऑर्गेनिक, भाई ये काफी हद तक रटने का सब्जेक्ट लगता है बच्चों को, इसको मैं लास्ट में रखते क्योंकि यार जो भी आप रटोगे वो पेपर से पहले जितना पास हो उतना बेटर रहता है। डाउट आता है कि भैया कैसे एक चैप्टर को पढ़ना चाहिए जिससे कि कम टाइम में हम जल्दी उसे पढ़ पाए। फॉर एग्जाम्पल कोई भी आप चैप्टर ले लो, पहले हम सॉलिड स्टेट लेते थे, पर अब हमारा फर्स्ट चैप्टर मान लो सॉल्यूशन है केमिस्ट्री का, और इस चैप्टर को आपको पढ़ना है। इसको मैं कुछ ऐसे देखो, रिवीजन जो है वो की होता है जिससे कि हमें चीजें याद तक रहती हैं। अब रिवीजन करने का हमारे पास ज्यादा टाइम है नहीं क्योंकि दो ढाई महीने बचे हुए हैं, तो ऐसे के अंदर किस प्रकार से पढ़ें जिससे कि एक बार में ही पढ़ते वक्त हमारे मल्टीपल रिवीजन हो जाए। तो सबसे पहले जैसे किताब के ऊपर सबसे आगे इंडेक्स लिखा होता है, राइट, मैं आपको हमेशा कहूंगा कि सॉल्यूशन चैप्टर एनसीईआरटी के अंदर खोलो और पांच दस मिनट में उसको एक बार ऊपर से देख लो क्या क्या हेडिंग्स हैं, क्या क्या इसमें पूछा जाता है, और लास्ट में जो आपके एंड एक्सरसाइज क्वेश्चंस हैं उनको एक बार रीड कर लो। इससे क्या होता है, अब आपके दिमाग में जब भी आप चैप्टर ओवरव्यू, चैप्टर ओवरव्यू के बाद अब आपको वीडियो देखना है कोई भी वन शॉट यूट्यूब के ऊपर, अब जब भी आप ये वन शॉट देख रहे होगे तो आपने क्योंकि ऑलरेडी चैप्टर ओवरव्यू ले रखा है और क्वेश्चंस देख रखे हैं कैसे पूछे जाते हैं इसमें से, आप वन शॉट से बहुत अच्छा रिलेट कर पाओगे। जैसे ही टीचर कहेगा कि यार यहाँ पे हम ये टॉपिक पढ़ रहे हैं, आप एकदम से हाँ यार ये तो मैंने एनसीईआरटी में देखा था और इसका एक रिलेटेड क्वेश्चन भी आता है, इसमें कंपैरिजन पूछा ज्यादा जाता है इन दोनों के बीच में, इसमें ये हमारे नेम रिएक्शंस पूछे जाते हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है। पहले आप सिर्फ इसमें पांच से दस मिनट लगेंगे, चैप्टर ओवरव्यू ले लो, क्वेश्चंस देख लो पीछे के, उसके बाद आप कोई भी यूट्यूब पे जाके वन शॉट वीडियो देख लो। अब हमने सारे स्टूडेंट्स के लिए हर सब्जेक्ट के लिए क्लास ट्वेल्थ के वन शॉट्स बना रखे हैं, चाहे आप मैथ्स के हो, फिजिक्स के हो, केमिस्ट्री के हो, आपको कोई और अच्छे लगते हैं, जो आपको बेस्ट लगे आप वहां से पढ़ो। हमने जो बना रखे हैं वो यार सारे के सारे फ्री हैं और आप जाके यूट्यूब पे देख सकते हो। इंग्लिश के भी हमने वन शॉट्स डाल दिए हैं, तो यहाँ पे केमिस्ट्री की प्लेलिस्ट है, मैथ्स की है, अपनी कक्षा चैनल पे जाके आप प्लेलिस्ट सेक्शन में ऊपर जाओगे, आपको पसंद आए वहां से देखें, नहीं तो आप कहीं और से देखें। वीडियो वन शॉट देखना है। उसके बाद मैं क्या करता, उसके बाद मैं नोट्स पर निकालता। अब यहाँ पे दो ऑप्शन है, या तो आप किसी के बहुत अच्छे नोट्स पढ़ लो, या फिर आप एनसीईआरटी से खुद गो थ्रू कर लो, और एनसीईआरटी से गो थ्रू के बाद अपने सेल्फ नोट्स ले लो, या फिर कोई भी आपके कोचिंग इंस्टीट्यूट्स ने आपको कोई नोट्स दिए जिन पे आपको अगर ट्रस्ट है तो वो कर सकते हो। तो या तो आप वो नोट्स कर लो जो अभी मैं आपको बताने वाला हूं। इन प्लेलिस्ट के नीचे आप जाओगे तो हर चैप्टर की ऑलरेडी नोट्स दे रखे हैं और हमने एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना रखी है, और ये नोट्स बहुत जबरदस्त है। ये वो नोट्स हैं जिन्होंने एनसीईआरटी का कोना कोना कवर कर रखा है, राइट। हो सकता है किसी में हैंडराइटिंग थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो, पर कंटेंट वाइज आपको सारे हैंड रिटन नोट्स वाइज और साथ में कौन सा क्वेश्चन, कौन सा टॉपिक, कौन से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा गया था, उस हद तक की आपको नॉलेज दे रखी है। तो आपको जो प्रेफर हो, आप या तो खुद एनसीईआरटी से गो थ्रू कर लें, सेल्फ नोट्स बना लें, या हमने जो नोट्स दे रखे हैं वो कर लें, सारे के सारे वर्क करेंगे। स्टेप ये करने के बाद फिर मैं आपको कहता कि यार आपका एक ये होना चाहिए कि दो दिन बाद, चार दिन बाद, सात दिन बाद और चौदह दिन बाद मैं एक बार उनको, मैंने सॉल्यूशन चैप्टर पढ़ा है, अब इसको मैं रिवाइज कर लूं। पर भैया रिवाइज करने में तो टाइम जाता है, आपको रिवाइज करना है यूजिंग द टेन परसेंट रूल। और टेन परसेंट रूल क्या कहता है? टेन परसेंट रूल ये कहता है कि मान लो सॉल्यूशन चैप्टर के जो नोट्स हैं वो दस पेजेस के हैं, तो आपको सिर्फ एक पेज के अंदर ही सारी चीजें रिवाइज करनी है। अगर सॉल्यूशन चैप्टर के नोट्स बीस पेजेस के हैं तो सिर्फ उसके ऊपर से गो थ्रू करो और जो जो इंपॉर्टेंट है वो दो पन्नों के अंदर ही लिखो, सिर्फ सिर्फ टेन परसेंट लिखो। इससे क्या होता है, लिखने से यार हमारे हाथ को याद रहता है और जो भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज होंगे, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स होंगे, उनको आप लिखोगे। और लिखने से हमेशा एक्टिवनेस भी बैठी रहती है। कई बार होता है हम बैठ के यार सोचने लग जाते हैं और हमारे एक दो तीन घंटे निकल जाते हैं, या हमारा फोन की तरफ हाथ चला जा, चला जाता है और हम वहां पे घुस जाते हैं।
जब हम लिखते हैं तो हमें पता होता है एंड ऑफ द डे मैंने आज कितने पन्ने लिखे, और हम एक एक्टिव स्टेट में रहते हैं और हमारे हाथ को भी याद याद रहता है, क्योंकि लिखते वक्त हम सोचते हैं कि यार क्या लिखूं, फिर हमें इधर देखना पड़ता है। तो ये टेन परसेंट रूल आपको बहुत बेनिफिट करेगा। तो आज आपने कोई चैप्टर पढ़ा है, आप स्कूल जाते हो, आप कहीं भी ट्रैवल कर रहे हो, या आपको दिन में जहां टाइम मिलता है वहां जाओ, दस मिनट के लिए ये देखो और आपका वो रिवीजन हो जाएगा। ये आपको बहुत बहुत हेल्प करेगा। रिवीजन से हर बच्चा बचता है, पर जो बच्चा ये रिवीजन कर लेता है उसके सौ नंबर आते हैं, उसको कोई नहीं रोक सकता सौ नंबर लाने से। तो अगर आपने ये सारी चीज कर ली, इसके बाद यार एक चीज जो है जो मैं आपको कहूंगा, आप चाहें तो बना सकते हैं, वो है शॉर्ट नोट्स। ये आप बनाओगे तो ठीक है, नहीं तो लास्ट में मैं तो आपको दूंगा ही, ठीक है। ये हमने लास्ट ईयर भी स्टूडेंट्स को दिए थे। शॉर्ट नोट्स क्या होता है? शॉर्ट नोट्स इस प्रकार के नोट्स हैं कि मान लो तीन दिन बाद आपका केमिस्ट्री का बोर्ड एग्जाम है, दो दिन बाद आपका केमिस्ट्री का बोर्ड एग्जाम है और आपको दस चैप्टर्स करने हैं, तो वो शॉर्ट नोट्स बड़ा हेल्प करते हैं। या फिर सुबह आपको जस्ट आप उठे पेपर वाले दिन और एक बार होता है ना दो तीन घंटे में मैं सारी चीजें देख लूं, तो वो शॉर्ट नोट्स तब आप देखते हो तो सारे आपके जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, नेम, रिएक्शंस वगैरह हैं वो सारे के सारे आप रट लेते हो वहां पे। तो ये चीज एक तरीका है। सबसे चैप्टर ओवरव्यू लो, ये एक छोटा रिवीजन है चैप्टर का। फिर वीडियो वन शॉट दो, ये सेकंड रिवीजन है। फिर खुद के नोट्स बनाओ या फिर किसी और के नोट्स से पढ़ो, ये आपका तीसरा रिवीजन है। नोट्स बनाते वक्त भी आपको लिखना चाहिए, आपके हाथ को याद होगा। फिर जैसे ही दो दिन का गैप है, जहां पे थोड़ा बहुत टाइम मिले उस चैप्टर को रिवाइज कर दो, या हर दिन अपना एक स्लॉट दे दो, शाम को पांच से छह बजे के बीच में मैं रिवाइज करता हूं। जो भी आपको रखना है, whatever works for you works for you. मैं अपने टाइम में क्या करता था, हम स्कूल जाते थे तो स्कूल मेरा लगभग 45 मिनट्स दूर होता था, तो सुबह जाते वक्त 45 मिनट्स मिलते थे और दोपहर को आते वक्त 45 मिनट्स मिलते थे। इस वाले टाइम के अंदर मैं अपनी चीजें रिवाइज करा करता था। तो what ever works for you, जहां आपको स्लॉट मिले वहां करना है। टेन परसेंट रूल से इस चीज को करना, लास्ट में अपने शॉर्ट नोट्स बनाना, और आपका ये चैप्टर बहुत बढ़िया तरीके से अब हो गया। अब एक चीज जो आपको याद रखनी है, केमिस्ट्री बाइबल है, केमिस्ट्री के बाहर कुछ नहीं पूछा जाएगा। इनफैक्ट ऑर्गेनिक केमिस्ट्री तो एक ऐसा सेक्शन है जिसमें एक दौर हुआ करता था, मतलब चार पांच छह साल तक जैसा क्वेश्चन एनसीईआरटी में लिखा गया है पेपर में एग्जैक्ट वैसा आता था, बिना कोई वैल्यूज चेंज करे। मतलब आपको पता होता था यार ये सॉल्ड एग्जाम्पल से पूछा गया है, ये बैक एक्सरसाइज से पूछा गया है। तो इसलिए जब आप अपनी एनसीईआरटी पढ़ रहे हो, केमिस्ट्री कर रहे हो, आप अपनी सारी बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चन देखें, आप अपने सॉल्ड एग्जाम्पल्स देखें, नहीं तो आप नोट्स वगैरह भी देखेंगे, इनके अंदर भी हमने काफी पूरा कंटेंट तो कवर कर ही रखा है और काफी सारे सॉल्ड एग्जाम्पल पीवाईक्यू वगैरह ये सारे दे रखे हैं। आई होप यहां से आपको एक काफी अच्छा आइडिया लग गया होगा। और मैं फिर से बता देता हूं, केमिस्ट्री एक बहुत ही स्कोरिंग पेपर है। ये आप पेपर तीन घंटे का बैठोगे तो आपको लेंदी भी नहीं लगेगा। इंग्लिश लेंदी लगता है, मैथ्स कुछ बच्चों को लेंदी लगता है, फिजिक्स लेंदी होता है, पर Chemistry पेपर है जो टाइम पे खत्म होता है, ठीक है। तो इस पे बिल्कुल हमें ढील नहीं छोड़नी है। कुछ बच्चे होते हैं जिन्हें Chemistry नहीं पसंद, घूट मार लो, इसमें नंबर आएँगे हमारे, राइट। तो इसी के साथ आज का ये सेशन समाप्त करते हैं। जितने भी रिसोर्सेज हैं जैसे कि सिलेबस, Sample Paper, चैप्टर्स के नोट्स और इन सब के वन शॉट्स वीडियोस जो हैं, ये सब के सब मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूँगा। और इस बात को याद रखना, फर्क नहीं पड़ता आपके आज तक कितने नंबर आए थे, पर बारहवीं के बोर्ड एग्जाम में और सीयूईटी में आपके आज तक के सबसे ज्यादा नंबर आएँगे। और Chemistry में तो आपको सबसे आसान लगेगा और आप और भी ज्यादा नंबर लेकर आओगे। ये एक फैक्ट है, इसे कोई नहीं बदल सकता, आपको पेपर छोड़ के आना पड़ेगा इसे बदलने के लिए। इसी के साथ आज का ये सेशन समाप्त करते हैं। तब तक के लिए love you all, take care. और अगर आपको सीयूईटी के ऊपर डेडिकेटेड चाहिए हो तो आप मुझे जरूर बताएँ। सीयूईटी में ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, हमें यही सारी तैयारी करनी है, बस छह और सब्जेक्ट हमारे जो बोर्ड में नहीं आ रहे थे उनको हम पढ़ेंगे, और मॉक टेस्ट बहुत सारे देने हैं, क्योंकि जो आप एमसीक्यू के मॉक टेस्ट देंगे उन्हीं में आपको कई बार पता, क्योंकि असर्शन रीजनिंग आएँगे, अलग-अलग टाइप के आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो हमारी तैयारी होनी चाहिए। ये वाला वीडियो था डेडिकेटेड बोर्ड एग्जाम के लिए। तब तक के लिए love you all, take care and see ya.